Good evening everyone. My name is Debasish Mishra. I am from Odisha, Balangir. तो आप सभी को दोस्तों मेरे पाठ का इंतज़ार होगा। मैं जानता हूँ, पर आप और बस ये नौवीं पाठ है तो बस आखिरी पाठ आने वाला है, दसवीं पाठ। तो आज हम बात करेंगे कि चंद्र यानी चाँद दोस्तों, मून कैसे हमारे जीवन को हद से ज़्यादा प्रभाव करता है। हद से ज़्यादा मैं क्यों बोला, इसके पीछे भी एक कारण है। क्या कारण है? हाँ, कि आप के बॉडी 90% पानी से बना हुआ है, अबाउट 70%, सॉरी 70% पानी से बना हुआ है। चंद्र क्या करता है दोस्तों, चाँद क्या करता है, टाइड फॉर्मेशन करता है। जब वो अर्थ के निकट होता है, जब अर्थ के जब पास होता है, तब नदियों में वो टाइड फॉर्मेशन करता है, जल प्रवाह को बहुत जोर से बढ़ा देता है। तो हम तो इंसान हैं, हमारे अंदर भी अबाउट 70% पानी है, तो हमारा भी जो मन है वो बॉडी के जो परिवर्तन होते हैं दोस्तों, उसी पे प्रभावित होता है। मन को दोस्तों जो एनवायरनमेंट है, जो एनवायरनमेंट है दोस्तों, उसी से मन प्रभावित होता है। आप सोच रहे हैं कि अब हम छोटे हैं या फिर अब हम बड़े हैं, नहीं दोस्तों, हम पहले बच्चे थे, फिर हम यंग हुए, फिर हम बूढ़े भी होंगे और हम मरेंगे भी। एक दिन हम मृत्यु से दो दो हाथ करेंगे। तो दोस्तों यही मैं कहना चाहूँगा कि हम, हमारा हमेशा ना परिस्थिति एक जैसा नहीं रहता, हमारा मन परिवर्तन होता है। दोस्तों मन को दो दो दिशा मिली। मन यानी चंद्र, मैं पहले भी वीडियो में बताया हूँ कि कैसे मन हमारे कर्म को डिसाइड करता है, कैसे खाना डिसाइड करता है। तो वो आप अगर पीछे के वीडियो देखेंगे तो समझ पाएँगे दोस्तों।
तो देखिए कि कैसे मतलब मन यानी हम हमारे मन को दो दिशा मिला है। एक होता है चिंता करने का दिशा और दूसरा चंचलता प्रदान किया गया है, यानी mobility एंड थिंक। तो माइंड को दो चीज, there are two things और two attributes given to the mind, that is to think and mobility. इसलिए जब जब इंसान कल्पना करने लगता है कुछ चीज़ का, वो ओवर Thinking बोलते हैं उसे। कुछ कभी-कभी इंसान कुछ चीज़ों का कुछ ज़्यादा कल्पना करने लगता है, यानी ज़्यादा सोचने लगता है उस चीज़ के बारे में, तो उसे बोलते हैं ओवर Thinking. तो हम क्या करते हैं, हम इंसान हैं, तो जब हमारे ये ओवर Thinking कब होता है दोस्तों, जब हमारे बॉडी में पानी कम होता है। बहुत लोग इससे नाराज़ होंगे कि ये क्या बोल दिया मैं। नहीं, मैं सौ टक्का सौ प्रतिशत सच बोल के बता रहा हूँ। अगर आप डिहाइड्रेशन में सफ़र कर रहे हैं तो आपका मन जो है चंचलता होगा, रेस्टलेस माइंड, और आपका Thinking भले ही एक चीज़ के बारे में ना हो, अलग-अलग चीज़ के बारे में हो, पर वो ज़्यादा होगा। पानी आपका बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बीमारी जो दवा ठीक नहीं कर पा रहा, वो पानी से ठीक हो जा रहा है। क्यों? क्यों दोस्तों, क्यों? जो क्यों दवा, कुछ लोग हैं जो दवा को पानी के जैसे खा जाते हैं, तो ये सब ओपोजिट करते हैं, है ना। हम बात बात में बोल देते हैं, पर कुछ चीज़ जो है दोस्तों, कभी-कभी हम मन, do you mind दोस्तों, मेरे दोस्त पूछते हैं, मेरे फैंस पूछते हैं, एक मजाक कर देते हैं और बोलते हैं do you mind, क्या तुमने दिल से लगा लिया वो चीज़ को, हमने जो एक्टिविटी की है। ये भी माइंड का काम है दोस्तों। जो मन से दुर्बल ना हो, जो मन से स्वतंत्र हो दोस्तों, वो हमेशा सही चयन करेगा। मन हमेशा प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ रहता है और प्रकृति हमारे मन का चंचलता का स्वभाव है। अगर हम अपने स्वभाव को सेट कर लें प्रकृति के साथ और अपने कल्पना को अपने दिशा को, मन की दिशा को सही जगह लगाएँ दोस्तों तो हमारे बल हानि नहीं जाता, यानी बल में कमी नहीं आती। क्योंकि मान लो आप पढ़ाई कर रहे हैं और आपका मन कहीं और है, कहीं पिक्चर देखने का है या मूवीज देखने का है तो अगर मन वहाँ गया तो शरीर का बल वहाँ चला गया। वहाँ अगर आप टाइम वेस्ट कर लिए, मैं उसे टाइम वेस्ट बोलूँगा दोस्तों, तो फिर आप पढ़ाई नहीं कर पाए, क्योंकि आपका समय तो खर्चा हुआ हुआ, आपका आधा बल भी चला गया। इसलिए दोस्तों हमेशा ध्यान में रखिए, जो चीज़ आप करें, जो चीज़ आप विचार करें उसे आप करें, और जो चीज़ आप करें उसका फल पाना आपका हक है, अधिकार है, पर फल के बारे में सोच के, माइंड करके आप कर्म ना करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबके लिए। शुभकामनाएं करता हुआ मेरे वाणी को यहीं विराम देता हूँ।